नमस्कार साथियों, मैं हूं Mohan Parihar, मेरे साथ देख Mohan Parihar चैनल। और आज हम बात करेंगे जो humic acid सबसे ज़्यादा किसान पूछ रहे थे, तो उसके बारे में हम बात करेंगे कि humic acid है क्या। तो humic acid एक जैव उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है, ऐसा बताया जाता है बहुत जगह, और ये गतिशीलता बढ़ाता है और पोषक तत्वों को देता है। तो ये कैसे देता है उसको समझेंगे, और ये कैसे जैव उत्प्रेरक बन जाता है। तो अगर आप गोबर की खाद यूज़ करते हैं या कंपोस्ट खाद यूज़ करते हैं या वर्मी कंपोस्ट खाद यूज़ करते हैं या आप किसी कूड़ा करकट को ज़मीन में मिला के सड़ाते हैं तो आपको humic acid देने की कोई ज़रूरत नहीं है। और फिर भी देना चाहते हैं, इसे फसल में लगे जो मैं कैरेक्टर दिखा बताता हूँ, अगर उस प्रकार से लगे तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ज़मीन में ये जैसे कि जानते हैं कि humic acid इनसे बन जाता है। अगर गोबर की खाद आप देते हैं तो गोबर की खाद में भी आपको humic acid बन जाएगा, मिल जाएगा। अगर कूड़ा करकट भी है तो उससे भी humic acid बनते रहता है। यह क्या है कि humic acid carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen का एक संयोग होता है जो कि humic acid का नाम नाम से जाना जाता है। तो इसमें चार तो कार्बन और उनकी मात्रा इसमें ज़्यादा होती है, तो ये आयन केटायन एक्सचेंज को प्रभावित करता है, क्योंकि ज़्यादा ये बॉन्डिंग तत्वों को लेने की क्षमता रखता है। अब इसकी क्या काम करता है, तो ये तो पोषक तत्वों को रोक कर रखता है, दूसरे पोषक तत्वों को अपनी तरफ खींच लेता है और धीरे धीरे उन पोषक तत्वों को देते रहता है। और जब उन पोषक तत्वों को खींचता है तो जब बॉन्डिंग होती है तो उसमें एक अलग तरीके से परिवर्तन होता है, तो उसमें केमिकली कंपोजिशन एक अलग बन जाती है। तो उसमें क्या एक अचानक आपको प्रभाव दिखता है जिससे जैव उत्प्रेरक कह सकते हैं। अगर वो तत्व आपकी ज़मीन में ज़्यादा होंगे तो इस प्रकार का जैव उत्प्रेरक प्रभाव आपके इसमें दिखाएगा। अगर ज़मीन में कम पोषक तत्व है तो फिर इसका ज़्यादा प्रभाव नहीं दिखेगा। और ये केटायन एक्सचेंज इसी को बोलते हैं कि पोषक तत्वों के जो होते हैं ऋणायन धनायन होते हैं, जैसे कि मैग्नीशियम धनायन है आपका, कैल्शियम धनायन है, आयरन आपका धनायन है, तो इनको बॉन्डिंग करता है और इनकी गतिशीलता बढ़ाता है, दूसरे तत्वों को फ्री करता है और वो मिलता है। और माइक्रोराइजा को भी ये सपोर्ट करता है और माइक्रोराइजा की गतिशीलता को बढ़ाता है। humic acid आपका ज़मीन में रहने वाले जो सूक्ष्म जीव जैसे कि आपका राइजोबियम, फास्फोरस, गोलक बैक्टीरिया, पीएसबी हो गया, एजेटोबैक्टर, नाइट्रोसोमास, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया जो होते हैं, तो इस प्रकार के जितने भी बैक्टीरिया हैं जो फसलों के लिए उपयोगी हैं, उनके लिए भी ये बहुत उनकी गतिशीलता को बढ़ा देता है, उनके कार्य करने की क्षमता बढ़ा देता है। अगर इसमें कभी आयन फ्री रहेंगे तो सॉइल पोरस हो जाएगी और पौधे से जो जड़ें निकलती है, प्राथमिक निकलती है, जो मूसला जड़ें होती है, उससे सेकेंडरी निकलती जो दिख जाती है, उसके बाद फाइबर तीसरे नंबर की जो जड़ें रहती है उनका विकास अच्छा होता है कि ज़मीन वहाँ पर भुरभुरी होती है, माइक्रोबियल एक्टिविटी ज़्यादा हो जाती है, तो वहाँ पर उनका विकास ज़्यादा होता है जड़ों का, और उससे पोषक तत्व ज़्यादा एब्जॉर्बेशन होते हैं और पौधा स्ट्रांग बनता है। उसमें क्लोरोफिल की मात्रा बढ़ जाएगी, उसका हरापन थोड़ा सा चेंजेस हो जाएगा और उसमें पोषक तत्व धीरे धीरे रिलीज होना शुरू हो जाएंगे सॉइल से बॉन्डिंग करके, तो वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा इफेक्ट मिलेंगे। इसके अलावा आपकी ज़मीन में अगर मैग्नीशियम ज़्यादा है, आपका कैल्शियम ज़्यादा है, या आपका सोडियम आयन ज़्यादा है, आपका मैग्नीज ज़्यादा है, बोरान ज़्यादा है या पोटेशियम ज़्यादा है, अगर सॉइल टेस्ट में इस प्रकार का आता है तो आप इसका उपयोग करेंगे तो बैलेंस हो जाएगा, क्योंकि वो आयन ये ले लेगा। तो ये कभी-कभी किसी के साथ तुम होता है कि ये सभी ज़्यादा होते हैं और वहाँ पर फसलें कमज़ोर होती है, क्योंकि वो ज़्यादा ज़्यादा केमिकल यूज़ करते रहता है, ज़्यादा ज़्यादा ये बोरान, मैग्नीशियम के कैल्शियम या कैल्शियम का पानी जैसे कि ज़्यादा होता है तो वहाँ पर भी आप उपयोग कर सकते हैं। कैल्शियम आयन को फ्री कर लेगा, ये अपने साथ बॉन्डिंग कर लेगा और सॉइल को बिगड़ने नहीं देगा और धीरे धीरे इसको रिलीज करते रहेगा। तो इस प्रकार के पोषक तत्व ज़्यादा भी हो सकते हैं ज़मीन में। बहुत सारी टेस्टों में आता है कि पोटेशियम ज़्यादा है तो उसको इस प्रकार से घोल के फिर ये धीरे धीरे इसको रिलीज करते रहता है। तो दूसरे प्रोसेस होती है, उसके बाद ये रिलीज होते रहते हैं। तो इसलिए humic acid थोड़ा सा उपयोगी होता है। वैसे ये नेचुरल होता है आपकी गोबर की खाद और इसमें पर इसको ऊपर से भी आप दे सकते हैं। तो जहाँ पर जैसे सभी तत्व हैं और कमज़ोर फसलें दिख रही हैं तो वहाँ पर इसका उपयोग कर ले ताकि उनको एक्सचेंज कर दे और केटायन एक्सचेंज प्रोसेस ज़्यादा हो जाए और वहाँ पर आपको पोषक तत्व मिलना शुरू हो जाए। humic acid में फार्मूला इसका देखें तो कार्बन नौ होते हैं, हाइड्रोजन नौ होते हैं, ऑक्सीजन छः होते हैं, नाइट्रोजन एक अणु होता है। और जो fuluvic acid होता है उसमें कार्बन चौदह होते हैं, हाइड्रोजन बारह होते हैं, ऑक्सीजन आठ होता है, उसमें नाइट्रोजन एब्सेंट होता है। तो सिमिलर दोनों एक समान प्रोडक्ट हैं। इसी प्रकार का फार्मूला आपका ग्लूकोज का भी होता है, वो भी केटायन एनायन एक्सचेंज को प्रभावित करता है। आपके पौधों पे कोई असर है, दूसरे केमिकल या कोई दूसरे आयन ज़्यादा है और पौधे की ग्रोथ चेक हो जाती है तो हम ग्लूकोज से उसको ठीक करते हैं। और उसके ही विपरीत प्रभाव हम कैल्शियम से भी, अगर ऋणायन ज़्यादा हो जाते हैं तो हम कैल्शियम से उसको ट्रीट करते हैं। तो दो ट्रीट करके हम बहुत सारी फसलों में करते हैं और मैंने भी कुछ फसलों में आपको बताया है। तो humic acid आपको इसमें ये एसिड अलग अलग नामों से भी आपको मार्केट में मिलते रहेंगे और आते रहेंगे, कंपनियां बनाते रहेगी। humic acid के नाम से बेचेगी, पोटेशियम ह्यूमेट के नाम से बेचेगी। ये potassium humate humic acid पे ही कास्टिक पाउडर से रिएक्ट करके बनाया जाता है। और तीसरा fuluvic acid के नाम से बेचेगी, वो बोरान ह्यूमेट के नाम से बेचेगी, मैग्नीशियम ह्यूमेट के नाम से मैंने बेचेगी, ऑर्गेनिक ह्यूमेट के नाम से बेचेगी, किसी नाम से भी कंपनियां बेच सकती है आपको। और आपको मतलब बार बार होके उसकी प्राइस बढ़ा बढ़ा के आपको बेचती रहेंगी। तो जैसे boron humate, magnesium humate, calcium humate या आयरन ह्यूमेट है, इस प्रकार के ह्यूमेट आते हैं। तो ये वही है कि आपके यहाँ के बोरान, कैल्शियम, मैग्नीशियम है और पथरीली ज़मीन है तो आयरन भी उसमें पर्याप्त रहता है, तो वहीं से बनता रहेगा ये आपके सॉइल में, उसमें कोई तकलीफ नहीं। humic acid दे देंगे या गोबर की खाद देते रहेंगे तो वहीं पर आपको ये मिलते रहेंगे सारे तत्व, उसमें बैलेंस होके चलते रहेंगे। वहाँ पे आपको बताने की ज़रूरत, डालने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगी। अब ये एक तरह का खनिज है और ये किन किन रूपों में मिलता है तो आप जैसे जानते हैं तो ये लिक्विड रूप में भी कुछ कंपनियाँ ब्रांडिंग करती है और 12 प्रतिशत को भी आपको 2000-1500 में बेच जाती है। और दानेदार फ्लेक्स के रूप में भी मिलता है और पाउडर के रूप में मिलता है, तीनों रूप में मार्केट में अवेलेबल है। तो इसके अलग अलग समय पे अलग अलग कंपनियाँ अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग प्राइस डिसाइड करके इसको बेचती रहती है। वैसे एक्चुअली इसकी एक्चुअल कीमत होती है जो बाहर से आयात किया जाता है, जहाँ पर इसकी चट्टानें पाई जाती है, तो ये पत्थर से बनता है और पत्थर से बना के आपको दिया जाता है। और जहाँ पर इसकी चट्टानें होती हैं वहाँ से आपको आयात करके 50 से 100 रुपये किलो अच्छे से अच्छी क्वालिटी, क्योंकि हर फैक्ट्री अलग क्वालिटी होती है, मतलब हर आप आदमी की अलग क्वालिटी है। मैं मोटरसाइकिल अलग तरीके से चलाऊंगा, आप अलग अलग चलाएंगे, एक तीसरा अलग तरीके से चलाएंगे, उस तरीके से अलग अलग कंपनियां बनाती भी है अलग अलग तरीके थोड़ी सी शार्पनेस से। तो बस ये 50 से 100 रुपये में सारी कंपनियां आ जाती है जो बना के बेस्ट टू बेस्ट देती है। और उसी में से जो ढूंढ के लाते हैं और जो बेस्ट टू बेस्ट होते हैं वो ढूंढ के लाते हैं और इसी को ब्रांडिंग करते हैं, एक नाम देते हैं और उसका सिल टप्पा मल्टीनेशनल का लग सकता है, किसी पर्टिकुलर कंपनी का लग सकता है, माइक्रो कंपनी का लग सकता है। और आपको यही प्रोडक्ट आपको 1000 से 2000 तक बेचेगी कंपनियां। ये 500 से 2000 तक भी हो सकता है और आपको हज़ार से 2000 तक भी हो सकता है, 3000 भी हो सकता है, 5000 भी हो सकता है। जब न्यू टेक्नोलॉजी आती है उसकी प्राइसिंग बेहतरीन होती है, पर उतना प्राइस होता नहीं है। तो ये एक से दस गुना बीस गुना तक बेचा जा सकता है आपको। तो ये जब आपको प्रोडक्ट की देखना है क्वालिटी, तो वैसा पोटेशियम ह्यूमेट आपको मार्केट में बल्क में मिल जाता है आजकल, और humic acid भी मिलता है आपको। तो पोटेशियम ह्यूमेट मिलता है तो वही ले लीजिए, humic acid और fuluvic acid इनके सारे चक्कर में मत पड़िएगा। और उसकी क्वालिटी ये हो कि उसको पानी में घोले तो आपका 95 प्रतिशत घुल जाना चाहिए। अगर पाँच प्रतिशत है तो कोई बात नहीं, पाँच प्रतिशत से ऊपर होता है तो फिर उस पर मिलावट की गुंजाइश होती है कि पाँच प्रतिशत ज़्यादा नहीं घुल रहा है। और ज़मीन में देना है तो आपको चल जाएगा, थोड़ा बहुत मिलावट का भी होगा तो, पर बाकी मैक्सिमम आपको देखिए कि पंचानवे परसेंट सॉल्यूबल हो जाए और मिल जाए सही साठ। और एक कंपनी का देख लीजिए, जो भी अच्छी कंपनी, कोई ज़रूरी नहीं कि वो मल्टीनेशनल हो, आपको लोकल कंपनी का भी मिल सकता है। अच्छा है वही पोटेशियम ह्यूमेट, उसको जो उसके साथ मिलाना चाहिए उसको घोलक पदार्थ, बस वही थोड़ा सा खेल है। बाकी अगर मिट्टी में दे रहे हैं तो सब चल जाएगा ये, और वहाँ पर बैक्टीरिया और ज़्यादा केटायन एनायन एक्सचेंज होके वो आपको मिल जाएगा। तो इसमें आप देख सकते हैं टेस्ट करके भी, और उसमें आपको अगर ऐसा मिलता है तो आपको बेटर बेटर प्रोडक्ट इसमें से छान सकते हैं। और इसकी मात्रा कितनी डालनी है तो दो केजी प्रति एकड़ लगती है और साल में एक बार आप यूज़ कर सकते हैं। आपकी फसलों में ग्रोथ नहीं आ रही, चेक हो रही, सारे न्यूट्रिएंट्स देने के बाद भी नहीं हो रही है, तब इसी स्थिति में आप कर सकते हैं humic acid, fluvic acid या जो भी आप यूज़ में करना चाहते हैं। पर मैं आपको बोलूँगा पोटेशियम ह्यूमेट आपको सस्ता मिलता हो तो वो ले लें, और 98% में आपको मिल जाएगा, सस्ता मिल जाएगा, दो सौ रुपये किलो, तीन सौ रुपये किलो तक मिल जाता है, दो सौ रुपये तक मार्केट में, आ, क्योंकि सौ तक तो ये आता ही है, तो उस पर टैक्स और ये लग के इतना मिलता है। तो बस इतने अपने अपने सुझाव देना ना भूलें, इस पर कमेंट्स करें कि क्या क्या उचित है और कौन कौन से आप यूज़ करते हैं और आपको क्या क्या इसमें खामियां और सही लगते हैं कौन से प्रोडक्ट। तो बस इतना ही साथियों, फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। बस इतना ही साथियों, फिर मिलते हैं। जय हिंद।